विस्फोटक न्यूस के प्रायर जग हैं रेट प्रो रियल स्टेट डेवलपर्स हाला कि उसने वीडियो जारी कर खुर इस बात को स्मिकार किया है जब रेट फोड की तरफ गए तो एक सिंबॉलिकली अपना रोस अपना प्रोटेस्ट, अपना विरोध दर्ज करवाने के लिए जो नए कृ리शी कानून बने है उसको दर्ज करवाने के लिए हमने वहाँ निशान साहब भी लगाया हमने किसान जंडा भी हमारा लगाया किसान मैदूर एकता का नहरा भी बुलंद किया इसलिए किया और पीछे उसके तरंगा लगा हुआ है सो जेस पोस्ट पे हमने जंडे लगाए उस पोस्ट के ओपर कोई जंडा नहीं था और ये जंडा हमारी इस देश की डाइवरसिटी जो हमारी डाइवरसिटी है उसकी पहचान है देखिए आप डाइवरसिटी को इस तरह मत देखिए भी यूनिटी इन डाइवरसिटी डाइवरसिटी का एक्चल मीनिंग जो यूनिटी इन डाइवरसिटी या हमारे गुरु सहबान या श्री गुरु गरांज साब से हमने सीखा है different but equal so different but equal जो diversity है उसको समझने की कोशिश कीजिए so इस देश की एकता और अखंडता के उपर किसी ने सवाल नहीं उठाए है किसी ने वहाँ से फिरकू और भड़काने वाली बाते नहीं की है लाखों लोगों ने इतनी बड़ी mobilization हुई लाखों लोग इस बहाओं में बहे वो एक ऐसा बहाओ है अगर आप उस बहाओं को नहीं समझेंगे और उसको सिर्फ आज की घटना को isolation में देखने लगेंगे तो हम बहुत बड़ी गलती कर जाएंगे ये एक पहले जो process चल रहा था उसकी continuation है इतने समय से हमें 6-7-7 महीने हो गए ये protest करते हुए उस protest में 6-7 महीनों की continuation है जो ये चल रहा है जो आज हुआ तो इसको isolation में मत देखिए ये घटना बीप सिद्धू को बीजे की सांसत सनी देओल का चुनाव एजेंट बताया जा रहा है इसके साथ ही दीप सिद्धू का पीम मोबी के साथ एक तस्वीर भी वाइरल हो रही है इस तस्वीर में सनी देओल और दीप सिद्धू पीम मोबी के साथ है इस बवाल के बाद राजनीती गर्म हो चुकी है इस मामले में सनी देओल ने बीते दिन यानि 26 जन्वरी को ट्वीट किया और लिखा कि आज लाल के लिए पर जो हुआ उसे देखकर मन बहुत बुखी हुआ है। मैं पहले भी 6 दिसंबर को ट्वीटर के माध्यम से यह साफ कर चुका हूँ कि मेरा या मेरे करिवार का दीट सिद्दू से कोई संबंद नहीं है।